नमस्ते मैं हुझ जैन्ती और आपको स्वागत है मेरे चनल पर आज मैं आपको मिन्टेक बनाने बताऊंगे मिन्टेक बहुत ही स्वाधिष्ट और बहुत ही कम इंग्रिडिन में बनके तयार हो जाएगी यह मिन्टेक मुखे तह नौर्थ साइड के लोग जादे पशंद करत है तो चलिए आज हम अपनी मिन्क बनाने के लाक्या रहिप श्रू करते हैं तो यहां मैंने मिन्क बनाने के लिए टे जर्दूद दे लिया है इसे हाइफ नेम पे एक उवान आने तक पकाएं आप इस पे नजल क्योंकि है तो आप इस पे नजल लखो ये उफन नीचे ना आजाये इसे आप पीछ-पीछ में उपधवाज चनाते रहो इसे इसे उवान आजाये तो अब हम इसे उवनले कमयर करते हैं पिच पीच में चनाते हूए गर्णार देख़े हमारी दोद में अब ऊपान आने वादी है यह देखे अब हम इसे दाज़ाता चनाते हूए इसे पर तुछ करेंगे अब इसमेना त्रकराणा तो आप इसे ग्यास हाइक हाइटो मेडियम पर उबालें यह देखिया हमारी दोज़ादी मानी शुरू हो गई है तो आप इसे चालो तरफ सिर्टे हुए चलाएगे इसके चालो तरफ बग जाएगे तो वो जब जाएगे और इसके तब में भी आप अंदर तक कर्छी लेजा करना कि चलाएगे इसे माने हाइप फ्लेम पे लगते हुए रज़ लगातार चलाते हुए मैं पकारी हूँ अगर आपको दूसरे गयास पर कुछ काम करना है और इसे भी बनानी है तो आप इसे मेर्यम प्लेम पर बनाएग और फिर भी इसे नगातार एग नो मिलत में लग तो इसे हम फुरा और पता लेते हैं, इसे वन थर्ड करना है हमें देखिए हमारी दूद वन थर्ड हो चुकी है तो अब हमें के कैसे फुद्रा लेगता है तो इसे फुद्रा बनाने के लिए हम इसमें नीमू कलर टालेंगे तो यह मैंने 1.5 टेवरे स्पून नीमू का लसमें लिया है आप इसमें नीमू बहुत कम यूज करें तो मैंने 1.0 लिटर के लिए 1.5 टेवरे स्पून नीमू इसमें एप कर देती हूं और इसे बस एक बार चलाके ग्यास की फिले लो कर दे और इसे छोड़ दे अब हाफ मिनट इसे मत चला हाफ मिनट के बाद इसे आप चला के देखेंगे तो यह खुद्रा हो जाएगा अदब यह फटना सुरू हो जाएगा अवभ मेत में प्रही कर देता है,. अब मिले कम आपशे के सब नगा है. आप बाय के हमारेมें, नगे हम देता हैकं Kent week UP अब में चाहला के से हां को आपको शनला 돼, कृपने हमारे मालिया के सब्फा तुटवर में. वह थोड़ी चीनी आट को दिखे हुए यह एक भी सब दूद्ध के लिए मैंने हाफ चुप चीनी नी आट है हाफ चीनी एक वाय में ना आट करें, आप इसे दील भी भी ना आट करें तो मैं इसमें पहले थोड़ी चीनी आट करती हुए अगं, भीजज़ी है आपत ये कम एढ़ा कैंजी मैने पड़ा पना पांपना वी मंरी का नापत वी हो पांपना इसे तो करना कना प्लादा लें चायान लेक्टायों करों लगार्छा से लके परीजा मानी हमारी छाला है लगार्षिष के जानी के सबीक्स चाहर हम पेखration november छालारान कि मालया सिसने क्लार्ण कें चीनी नादने के बार ये जादे चिपक्ती में कड़ाई है तो आप इसे हटाते हुए कराए चीनी नादने के बार ये अबने नादने के वाद ये जादे के पकता है तो आप इसे नादने के वाद ये इसकी बोले इसके इंशे भी आती है तो आप ग्यास की फ्लेम के लिए अगर अगर मीडियम प्लेम प्लेम पी प्लेजी ये फ़न के लूँचे आए तो आप नेउं की लो के ले ले विए चिंगी राने के पाछ तो अब हमारी नगवार्व सब्सक्वा जुख है बट अब हमें से फोर यहा पाली और इसे नगाता अब अब आए क्नाना बिलकुल जी सरी कुछै कि नगाता चनाते होएं जायेक जाउ है, क्षालुसाइज से आप से खुलोते हुए। जांसे तक खुलोते हुए। रहती हमें जाले करने हैं, 이용नद में दुफवब स्टफ़ूनी गही अथिखिया dieकर मोझीлем के एक प्सकाहटी है। अच्छे से लेनानी देखिया मारी जब दब सयार हो चुकिने इसे नपर गयास की पिपने लोग लग सपदें इसे आप नगा बनना करें कि तवे में चीपज रहेगा तो फिर आपकी बर्टी अच्छी में बनी रहे अब हम अपनी गयास की जम्लोग कर देते हैं अब हम एक अपनी कटोडी ले लेंगे इसमें हमें इसे जमाना है और इसमें 1 तिबन स्पून ही आड़ आड़ आड़ेंगे इसे इसे ग्रीज करनेंगे इसे अच्छी तरह से ग्रीज करनें चालो मीचे से चालो साइब से इसे आप अच्छी तरह से ग्रीज करनें अगर ग्यास के हमारी बन केक लखी है उसे भी आप मेरा ताल चलाते हैं और नीचे चिकट पथे अपने इस कटोडी को ग्रीस कर दें यह देखिए मेरी ग्रीस हो चुकी है तो आप मेरी कटोडी ग्रीस हो चुकी है तो आप अपनी प्लेम और इसे आप इस कटोडी में दान दें इसे आप अच्छी तरह से कटोडी में दाल दें और इसे अच्छी तरह से इसके दाखिए यह निकारने तो इसे तबा दें और इसे आप कहीं गर्म ज़गा पे धक्ये लग दें इसे हम 24 hours के बाद इसे कट करेंगे तब तक मैं इसे कहीं गर्म ज़गा पे तो यह देखिए हमारे मिन के कितने अच्छी तरह से से ठोच चुकी है इसे मैंने 24 hours के यह गर्म ज़गा पे लग दिया था आप चाहे तो इसे इसे पहने भी 24 hours से पहने भी निकाल सकते हो आप इ नाइफ देंगे और इसकी सहायता से मैं इसे चालो तरह से अच्छी तरह नाइफ को नीचे दाथ दिर में इसे चालो तरह से अच्छी तरह से निकाल देंगे इसे इस बर्तन से अलग कर देंगे अच्छी तरह से धीरे-धीरे नाइफ को चलाए इसे अच्छी तरह से धीरे बेच में अच्छी तुकिया तो इसले हम यह बीच से निकालने के लिए से एक दो सेयद्य के第 2 पर एक लीच से जलाद़ जसे बनता देब सब्सक्राइब अर उसे एक्तम लोफ ने पे कर देते हैं । इस इस बस कुछ सेकेंट के लिए की जिसे ज़ाधे की गर्म हें। इसे हमें कुछ सेकेंड ही गर्म करनी है जिसे कि मैंने इसके अंदर जो घी डाला था वह मेंट हो जाए तो अब हमारी ही मेंट हो चुकी है ये थोड़ी गर्म भी हो चुकी है तो मैं इसके ऊपर एक प्लेट इस तरह से डानूंगे तो यह देखिए हमाली मेंट केक निकन चुकी है यह देखने में कितनी सुंदर कितनी दानेदार लग रही है तो अब हम इसे कट कर लेते हैं इसे आप अपने सेट में जैसा आपका मन हो वैसा आप इसे कट कर सकते हो इसे थोड़ा नंबा ही लहने देखते हूं क्योंकि में इसे थोड़ा नंबा ही अच्छा लगता हम तो अब हम इसे दूसे नेट में डेकोलेट कर लेंगे यह देखिए यह दिखने कितनी अच्छी तो यह देखिए हमार मैंने इसे एक नेट मेलेकुलेट कर लिया है यह देखने में कितने ज्यादे अच्छी लग लिए है अब मैं इसे आपको तोड़ के दिखाते हूं अब भी इसे बनाएं खाएं और अपने अनुवा मेरे साथ सेयर करें अगर आपको मेरी रेसीपी बस शी लगी तो मेरे वेडियो को डाइक सेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए अब हम फिर विनते हैं एक नए रेसीपी के साथ तब तक के न